हाई एवरिवान गुड मॉनिंग विल्कम बैक टू माई चैनल कैसे आप सब आई होप आप सब अच्छे होंगे तो आज है होली का दिन आप सभी को होली की धेर सारी सुबकामना हैं आप सभी के जीवन में धेर सारी खुसियों का रंग भरा रहें इस्वर की कृपा सदा आप पे बनी रहें तो होली की सुरुआत इन्हीं लोगों के साथ होती है सबसे पहले मैं यही रंगों का तहवार पूजा के साथ ही स्टार्ट करती हुँ जैसे भगवान जी लोग के साथ ही तो बस पूजा करने के बाद आ गई हूँ किचन में वैसे किचन में और कुछ काम मैंने सुबह सुबह निप्टा लिये थे जैसे नहा तो लिया सुबह ही और नहाने के बाद ना वो जो दही भल्ले बनाने थे तो वो उसकी तयारी मैं करने लगी उसको पीसा और उड़त दाल वगएरा जो छिलके वाली थे तो वही धोने में टाइम लगा थोड़ा सा तो वो सब मैंने जल्दी जल्दी किया पीस दिया और इन्हें दे दिया कि ये थोड़ा सा जो है उसको फेटना होता है न तो इन्होंने फेटा और छानने का भी काम इन्होंने ही किया मैं कड़ाई में डालते गई और ये जो है फ्राई करते गई बीच बीच में मैंने वही मसाले दही भले का और ग्रीन वाली चटनी ये सारा कुछ मैंने तयारी किया तो थोड़ा सा उठने में आज लेट हो गया वही कल की थकान मतलब दो दिन से तो थकान हावी है तो सुबह म मैं उठके फिर सो गई कि नहीं थोड़ा सा सो लेती हूं नहीं तो क्या पता जो है तबियत वगरा न खराब हो जाए थकान की वज़ा से तो थोड़ा सा लेट हुई तो काम थोड़ा जल्दी-जल्दी करना पड़ा तो सुबह मैंने कोई वीडियो नहीं बनाया मतलब वो बनाते समय फिर पूजा करने गई बनाने के बाद मैं पूजा करने गई और पूजा करने के बाद फिर से आई हूं तो अभी यहां पर बना रही हूं यह बटर पनीर तो आज जो है इन लोगों की फर्माईश थी कि आज बटर पनीर बनेगा तो वही इधर कड़ाई में मसा ऍशलपा इहीं किया जाता है बस हलका यहीं हल्दी और यह कसमीरी लाल मीर्च ब्लकषअ चीडरा है नमक आल कुन्हादर तो थोड़ा स्वाद में इसका टेस्ट बôm जाता है जाए कि तो ते सब में सब कह से cœur कीब़ाई। तो थोड़ा सा इसको बनाने में टाइम भी लग जाता है जल्दी जल्दी मैं कर रहे थी लेकिन टाइम बहुत जादा लगा दही को भुनना फिर वो पूरा उसको चलाना होता है लगातार जो है कि कहीं भट न जाए तो थोड़ा सा इसे बनाने में टाइम लगता है लेकिन त पूरियां तल दूंगी तो खाना जो है सुबह का हो जाएगा बाकी वही दही भल्ले वगरा हैं तो बीच बीच में जिसका जैसे मन करेगा वो खाएगा तो यहां पे चावल डाल दिया है मैंने बस इसको दो मिनट भुनने के बाद जो है पानी डाल दूंगी इधर मसाले इसको भुनने में तो अभी यहां पे जो है डाल दे रहे हूँ यह धनिया पती कभी और जो है इसकी रेसीपी फुल डीटेल में मैं सेयर करूंगी थोड़ा सा टाइम लग रहा था ना और बीच बीच में मैं बाहर जैसे देख रही थी दर उदर यह लोग भी सब लोग घर पे थे तो तेहवार के दिन ऐसा होता है ना कि सबको टाइम देना जरूरी होता है तो थोड़ा सा वीडियो इधर उदर हो रहा था तो यहां पे सबजी बनके तयार हो गई है और देखी रहे हैं कि इतना अच्छा टेस्ट भी इसका इतना अच्छा आया था ना कि मतलब एक टाइम काफी हो चुका है अभी यहां पे पुडिया मैंने तली है और ठाली लगाई है तनमे के लिए तो टाइम करीब साड़े बार एक का टाइम हो गया था मतलब रंग वंग यह तनमे खेल के आ गया था हम लोग सुबह के टाइम रंग नहीं खेलते हैं तो बस खाना पिन होने के बाद सारा काम खत्म करने के बाद फिर मैं थोड़ा सा तैयार हो गई साड़ी अगर्य पहन लिया और तनमे अभी यही निकलेगा जो है तो दोस्तों के साथ थोड़ा सा यहीचोटा था ना तो सबके घर जाना आना होता था लेकिन अब जो नहीं जाना चाहता Гोमना आजाते हैं मिलने जुलने कुछ पापा के दोस्त लुग आते हैं कुछ इनके जो हैं बाकी बहुत ज़ाद नहीं तो हम लोग आपस में ही बस ऐसे ही हम लोग का तहवार मनता है कि मतलब अपने में जो है लगा लिया रंगुलाल खाना पीना और बैठ के समय बिताना मतलब यह ही घो तो है साथ में बैठके हम लोग तेभार के दिन यह होता है यह स्क संध्म ěकःतक आए्वार सब्सक्राइब नेने कि dissipiera वगम होता है तो आद अधी अध मतुझका है तो हम लोग काम करते हैं यह बना लिए अ क्वाई manus बीच बीच में ये नमकीन कोल्ड रिंग हम लोग बैठ के पिए तो ये सब दिन भर चलता रहता है ना तो रात को फिर खाने का मन नहीं करता है कुछ भी तो वही दिमाग में था कि कुछ भी हलका सा बन जाएगा वैसे पनीर की सबजी थोड़ी सी बढ़ा के मतलब हो जाती है थोड़ा सा जादा बनी जाता है ये सब कुछ बनाओ तो थोड़ा सा जादा बन जाता है तो तन में निकल क्या है और हम लोग बैठ के यही बस मैं सोच रही थी कि कोई आए जैसे दो तीन लोग आती हैं और दो तीन भाभी लोग वो सब लोग आती हैं लेकिन क्या हुआ इ दिन में वही वेट कर रही थी लेकिन वो लोग नहीं आ पाई फिर बाद में वही दो तीन साम को जो है दो तीन लड़की आए तो उन लोगों से मैंने पूछा कि क्यों नहीं आई भाभी लोग तो उन्होंने बताया कि मतलब होता है ना आज के दिन में कब काम बढ़ी जाता ह कुछ लोगों के घर ज्यादा काम कोई आगया कुछ तो और काम में लग गया तो उसी में बीजि हो गई तो नहीं आ पाई और यह जो है साम को बहुँत लेट यह लोग आई तो फिर मैंने उन लोगों का भी कोई बस बैठी थी यही मैंने दही भले दिये उन्होंने खाया और तुरंत वो लोग भी चली गई यहाँ पर यह दही भले की प्लेट मैं तयार करी हूँ तनमे के दोस्तों के लिए तो पहले ही उसने बोल दिया था कि अलग ममी जो है मेरे दोस्त आएंगे तो तुरं जो है आप रेडी कर दीजिएगा तो उसका पहले ही से था दही यह सब जो है सुबह सुबह रेडी कर दिया था कि जब जिसको चाहिए पापा को सबको तो मैंने सुबह ही दे दिया था तो एक एक प्लेट सब लोग सुबह ही खा लिये थे और अभी बीच बीच में वही जो जो लोग आते गए जैसे गाउं के लोग होते हैं ना नीचे ही आते हैं वही तो नीचे मैं देती गई तो यहां पे तनमय के दोस्तों के लिये देखिए प्लेट लगी हुई है और यह अमूल कूल तो वो अलग से मंगाता है अपने दोस्तों के लिए कि हम लोग जो है cold ring वगएरा और या कुछ और नहीं पिएंगे बाद में cold ring भी मतलब इसके पीने के बाद उसको cold ring भी फिर चाहने लगा था अब भी ये सुबह का time है तो फिर साम को क्या हुआ ना कि हमी लोग थे बस मतलब हमी तीन लोग थे अपने में ही बैठना वही दो तीन लड़किया आई थी वो लोग चली गए फिर मैं भावी लोग का मैंने बहुत देर तक वेट किया साम के time क्या हो जाता है ना कि जैसे हमारे यहां जैसे meat वगएरा भी non-way सबके घर में बनता है तो उस वज़े से भी बहुत जादा लोग बीजी हो जाते हैं तो थोड़ा सा आना जाना मुस्किल हो जाता है कभी कभार लोग आद भी जाते हैं तो वेट तो मैं करी रही थी लेकिन नहीं आपाई लोग तो हमी लोग अपना बैठ के बादचित करना फिर जो है थोड़ा सा मस्ती मजाक चला तो उस time पे ना कुछ भी clip वगएरा वीडियो बनाना थोड़ा सा अच्छा भी ने लगता होता है ना कि एक दिन ऐसा रहना चाहिए कि मतलब उस दिन पूरा जो है ना कम से कम अपना quality time जो है खुद के साथ अपने परिवार के साथ जो है बिताए और सही भी रहता है सबकी छुटी रहती है सब के पास time रहता है सब लोग साथ में बैठे होते हैं तो सुबह के time अभी जो है वही routine स्टार्ट हो गया सुबह मैं उठी नहाई त आज है छुटी का दिन ही है लेकिन हाप दे मतलब 12 एक बज़े तक आ जाएंगे तो बस उठी और खाना बनाया कि काम तो करना ही है तो लेट करने से क्या फायदा यह जा चुके हैं अभी उसके बाद किचन क्लीन किया मैंने और यह अभी सारे बरतन वगेरा जो भी थे धु लिए और कुछ क्रॉकरी वाले थे वो तो रात को ही मैंने साफ कर लिया था बरतन वगेरा किचन यह सब मैंने रात को ही ना साफ कर लिया था कि सुबर थोड़ा ज्यादा काम जो है ना रहे यह मिक्सर ग्राइंडर ना यह भी जो है कल्म चटनी और यह सब पीसने में ना ब तो प्लीज वीडियो को लाइक, सेर और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में बाबाई, थेंक्स फॉर वचिंग